हासी में जैन इलेक्टोनिक्स के मालिक से 5 लाग की फिरोती मांगने के मामले में पुलिस ने 12 घंटे के अंदर ही आरोपी को गिरफतार कर लिया है DSP RN चोधरी ने जानकारी देते हुए बताया कि व्यापारी कमल जैन से फिरोती मांगने वाला युवक अनिपुरा गाउन निवासी अनिल है जिसे CIE team ने सोमवार देरात को हिरासत में ले लिया था और उसे मंगलवार को कोट में पेश किया गया है जहां से उसे न्याईक हिरासत में भेज दिया गया है उन्होंने बताया कि व्याकर्ज के बोज़ में दबा हुआ है जिसकी वज़े से उसने व्यापारी से 5 लाग की फिरोती मांगी है इसको जानता नहीं था इसको फिरोती इसने मांगनी थी पैसे पैसे चाहता था इसी कोई जानका रही है इसी यह बात सच नहीं है कि यह इसकी शॉप पे काम करता था जो उसने कहा है उसने कहा है कि जी रेंडम ली उसने नमबर देखा और उसको पैसिक जरूर थी तो उसने फोन मार दिया और अपना अकाउंट नमबर भी दिया और अपना फोन नमबर भी अपने खुद के फोन से कॉल किया इसने फिरोती मांगने के लिए पहला मैसेज जैद परसों किया इसने उसमें भी फिरौती वाला एंगल क्लियर ना हो पूरा मैसेज शायद वो नहीं था तो जैसे ही वेपारी को लगा के फिरौती मांगी है कल वो इसको क्लियर हुआ तो उसने पोलिस को सूचित किया और हमने उसको राउंड अप करके अरेस जुडिशिल कस्ट्वी इसका कोई और साथी है या केला था इस पर करन में ही अकेला ही था इसकी स्टड़ी कितना बड़ा लिख रही है आठी पास अभी बताया था है मैंने चोरी के हैं एक 307 है काम तो मजदूरी मजदूरी जब क्राइम नहीं कर रहा तो परबड़ी कर दूरी कर रहा है